नमस्कार दोस्तों, आप सबका मेरे इस यूट्यूब चैनल मंच Dr. Devindra Sehra Show पर स्वागत है। आज फिर मैं एक डिफरेंट तरीके का टॉपिक लेकर आया हूं जो मुझे लगता है कि मेरे सुनने वालों को पसंद आएगा। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जब आप न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं कि किसी सेलिब्रिटी की डेथ हो गई तो आपको दिल में इतना आघात पहुंचता है, दुख होता है और आपका पार्ट ऑफ हार्ट डेड हो जाता है। ऐसा ही अभी पिछले दो तीन दिन पहले हुआ जब मैंने अखबार में पढ़ा कि उस्ताद राशिद खान इस दुनिया में नहीं रहे। Ustad Rashid Khan one of those musical person थे, इतने ज़बरदस्त आर्टिस्ट थे कि एक हज़ार दस हज़ार की भीड़ इकट्ठी हो और आपस में बात कर रही हो, वो एक लाइन अपने माइक पर बोल देते थे तो सब चुप हो जाते थे। आए तुम याद मुझे। आप उनके यूट्यूब पर गज़लें सुनिए, उनको सुनिए तो आपको मालूम चलेगा कि वो क्या हस्ती थे। मैं कोई क्लासिकल म्यूज़िक का ज्ञाता नहीं हूँ, ना मुझे ठुमरी की पता है ना दादरा की पता है, लेकिन जब भी मन उदास होता था तो मैं उस्ताद राशिद खान का कोई गान, शायद मुझे मालूम नहीं ठुमरी होती है दादरा होता है, चला लेता था और इतना सुकून मिलता था। और वो हमारे बीच में नहीं रहे। और ये बात न्यूज़पेपर में फ्रंट पेज पे तो ज़रूर आई, बट सोशल मीडिया पे इसके बारे में ज़्यादा जिक्र मैंने नहीं देखा। तो मैंने कहा मैं इसके बारे में आप सब लोगों को नॉलेज दे दूं और रिक्वेस्ट करूंगा कि आप राशिद खान साहब की जो गायकी है वो सुन लीजिए एक बार यूट्यूब पर, तो आपको मालूम चलेगा। अब आता हूँ, मैंने ये मुद्दा इस चैनल पर क्यों उठाया, क्योंकि उनकी जब डेथ हुई है तो उनकी एज हार्डली 55-56 थी और कॉज ऑफ डेथ इतना क्लियरली कहीं नहीं आया। एक आध वीडियो में मैंने देखा कि उनको ब्रेन में स्ट्रोक था। इस मेल्स का सबसे कॉमन कैंसर प्रोस्टेट का कैंसर होता है और जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है प्रोस्टेट का साइज़ बढ़ता है। एक ये प्रोस्टेट जो होता है अखरोट के साइज़ का एक छोटा सा ग्लैंड होता है जो हमारे पेशाब की थैली में नीचे बना होता है और जैसे जैसे एज बढ़ती है ये बढ़ता है तो यूरिन पास करने में मुश्किल आती है। तो आपने देखा होगा कि अभी आप किसी पर्सन के यूरिनल में पीछे खड़े हैं क्यू में किसी मूवी थिएटर में और आपके आगे कोई बुजुर्ग है तो उसको यूरिन पास करने में देर लगती है। और अगर हम बच्चे होते हैं तो अपने यूरिन की धार छोड़ते हैं तो आपस में देखते हैं कि किसकी धार दूर तक गई, तो एक एल्डरली पर्सन की धार ड्रिबल करने लगती है और दूर तक नहीं जा सकती। धीरे धीरे धार पतली होती जाती है और बाद में ड्रिबल करने लगता है यूरिन, और पर्सन पास कर भी दे यूरिन तो थोड़ा सा यूरिन पेशाब की थैली में रुका रह जाता है। और ये प्रोस्टेट को अगर हम टाइमली ट्रीट ना करें तो पेशाब रुकने भी लगता है। तो प्रोस्टेट का कैंसर काफ़ी कॉमन होता है और Prostate Cancer होने में अगर इसको टाइमली नहीं पकड़ा जाएगा तो बोन में जा सकता है, इवन दिमाग में जा सकता है।
उस्ताद राशिद खान साहब के साथ शायद यही हुआ होगा कि उनका प्रोस्टेट का कैंसर टाइम पर नहीं पकड़ा गया, जिससे उनको ये ब्रेन तक गया और ब्रेन में स्ट्रोक हुआ। तो इसका बेसिक मेरा आपको बताने का वजह ये है, मकसद ये है कि अगर आप 50 इयर्स प्लस हैं तो एक जांच होती है प्रोस्टेट के लिए, पीएसए, प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन, उसका रेगुलर चेकअप कराते रहें पीरियोडिकली। और यूरिन की धार में अगर आपको मुश्किल आ रही है तो अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। इसके लिए स्पेशलाइज्ड डॉक्टर जो होते हैं उनको यूरोलॉजिस्ट कहते हैं, और इसमें मुश्किल नहीं होता जांच होना। एक आप ब्लड टेस्ट पीएसए करा लीजिए, एक अल्ट्रासाउंड प्रोस्टेट का करा के प्रोस्टेट का वेट देख सकते हैं। प्रोस्टेट का वेट जो होता है 20 ग्राम से 25 ग्राम तक नॉर्मल होता है। उम्र के साथ ये बढ़ना शुरू हो जाता है। मेरी उम्र में 65 से 70 साल में इसका वेट 60-70 ग्राम तक हो सकता है, इवन 100 ग्राम तक हो सकता है। और हर एक प्रोस्टेट एनलार्जमेंट में ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं होती, केवल वही होती है जहाँ पर यूरिन के सिम्टम बहुत बढ़ जाएं, ब्लैडर जो है पेशाब की थैली उसके अंदर बीच में डायवर्टिकुलर टाइप शुरू हो जाए, ऑब्स्ट्रक्टिव यूरोपैथी पीछे जो गुर्दा है उसके अंदर बैक प्रेशर आने लगे, किडनी के टेस्ट एबनॉर्मल होने लगे, या यूरिन में ब्लड आ जाए, या पीएसए का लेवल बढ़ने लगे और प्रोस्टेट की बायोप्सी में कैंसर का डाउट आए। तो मैं ये बेसिकली वीडियो बना रहा था दो वजह से, एक तो उस्ताद राशिद खान को ट्रिब्यूट देने के लिए और दूसरा पब्लिक को आगाह करने के लिए कि Prostate Cancer में उनको क्या करना चाहिए और Prostate Cancer होने से पहले ही उससे बचने के लिए उनको क्या करना चाहिए। आप सबका मेरे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद।